नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं virad। आप सभी लोगों को मालूम है कि History on Map में हम लोग लगातार आगे बढ़ रहे हैं। मध्यकालीन भारत में मुगल साम्राज्य के इतिहास को पढ़ रहे हैं। अकबर तक कंप्लीट हो चुका है और आज के इस 50वें एपिसोड में आप सब लोग jahangir के बारे में और शाहजहां के बारे में जानेंगे। उनके जो कैंपेन्स हैं उनसे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट नक्शे पे मौजूद की जाने वाले जो लोकेशंस हैं उन लोकेशंस को हम समझने का प्रयास करेंगे। 50th यानी कि 50वां सबसे पहले तो आप लोग बधाई के पात्र हैं कि आप लोगों ने 50 एपिसोड इसके देख लिए हैं। 50th episode में हैं हम लोग प्रेजेंट टाइम में। तो इस 50th episode में आज हम लोग jahangir और शाहजहां के बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक महत्वपूर्ण सूचना दे देना चाहता हूँ कि आज से ही शाम को 6 बजे, आज 8 अप्रैल है, माफ़ कीजिएगा आज 8 जुलाई है, 8 जुलाई को ही आपका एक बैच शुरू होने वाला है शाम को 6 बजे। तो शाम को 6 बजे वाले इस बैच में आप सब लोग जुड़िएगा जल्दी से जल्दी, क्योंकि 2025 के लिए देखो भाई एक तो समय निकलता जा रहा है और काफ़ी हद तक हमारी जो फीस होती हैं StudyIQ की जो फीस होती है वो बहुत अफोर्डेबल होती हैं। तो ये अफोर्डेबल प्राइस आपको लेकिन मिलता है सिर्फ virad लाइव कोड पर। तो आप इस कोड को लगाइएगा और कोड को लगा करके आप 27,999 में से पा सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है, कोड लगाने में कोई दिक्कत आ रही है, एडमिशन कैसे लेना है, क्या फैसिलिटीज़ मिलनी है, अगर इस तरीके की कोई परेशानी आपके मन में है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं हमारे इस टेलीग्राम पर, ठीक है। टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दीजिए, ठीक है। अगर आप एडमिशन लेने वाले हैं तो आप मुझे इस इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दीजिए, या फिर टेलीग्राम पे भी आप ग्रुप में भेज सकते हैं तो मैं आपको इंडिविजुअल कनेक्ट कर लूँगा, या फिर आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर लिख करके भेज सकते हैं तो मैं या मेरी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेंगी। तो किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। virad.dubey@studyiq.com ये मेल है और virad.dubey ये इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का आईडी है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ मैंने आपको बता दी है। शाम को 6 बजे से ये बैच शुरू हो रहा है पॉलिटी विषय के साथ, ठीक है। अमरेन सर इसमें पॉलिटी विषय की शुरुआत करने जा रहे हैं। इसमें मैं आपको इतिहास पढ़ाऊंगा बहुत डिटेल में। अगर आपको ये इतिहास पसंद आ रहा है तो बिलीव कीजिए निस्संदेह आपको इस बैच में बहुत ही शानदार इतिहास मिलने वाला है, और जो कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा तो ठीक है लेकिन मुख्य परीक्षा के लिए भी बहुत ज़्यादा सहायक होगा ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने में जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज का जो सेशन है वो jahangir और शाहजहां को लेकर के है। jahangir और शाहजहां को लेकर।
तो टॉपिक है आज का History on Map में HISTORY history on map, और इसमें हम पढ़ने वाले हैं आज मुगल वंश। मुगल वंश में कौन सा? jahangir एवं शाहजहां। शाहजहां। आप लोगों से अपेक्षा है कि आप इनके जो निकनेम है या मूल नेम है वो जानते होंगे। कमेंट सेक्शन में जरा कमेंट करके बताइए कि jahangir को किस नाम से जाना जाता था और शाहजहां को अमूमन किस नाम से जाना जाता था। ये तो इन नामों से इन्होंने शासन किया, इनके मूल नाम क्या है एक बार ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। आप पूरा jahangir और शाहजहां ना लिखें तो 1 और 2 लिख सकते हैं। 1 पे क्या नाम है मूल, और जो 2 हैं यानी कि शाहजहां जो उनका मूल नाम क्या है। तो इसके ऊपर ज़रूर डिस्कशन कीजिए। तो आप लोगों के जो कमेंट्स हैं उसको मैं देख रहा हूँ। इसके अलावा आप कुछ भी एडमिशन लेना चाहते हैं, विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे, विरद लाइव, ठीक है, इस कोड का आपको इस्तेमाल करना है और आप हमें virad.dubey@studyiq पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे थोड़ा छोटा कर देता हूँ और अपने टॉपिक पे वापस आते हैं हम लोग। तो हम सब लोगों को मालूम है कि भाई 1605 में जो है अकबर की डेथ हो जाती है और उसके बाद सलीम ये गद्दी पर बैठते हैं, जिनको अकबर प्यार से शेखू बाबा कहते हैं। मोहम्मद jahangir बादशाह गाजी, ये वो उपाधि थी जिस उपाधि को लेकर के jahangir गद्दी पर बैठे थे। और इनकी राज्याभिषेक के समय कोई विशेष कोरोनेशन सेरेमनी नहीं हुई, किसी प्रकार का कोई धार्मिक जो रिचुअल्स होते हैं वो सब कुछ नहीं किए गए, बल्कि इन्होंने स्वयं ही अपने सर पर ताज जो है रख लिया था, मुकुट रख लिया था। कहा जाता है कि अकबर शायद इन्हें बादशाह बनाना नहीं चाहते थे, बल्कि इनके बेटे थे खुसरो, उनको बादशाह बनाना चाहते थे। लेकिन बहरहाल आप देखते हैं कि jahangir बादशाह बनते हैं। बादशाह बनने के बाद jahangir ने आगरा के किले में एक आगरा के किले का एक हिस्सा हुआ करता था शाहबुर्ज, उसी शाहबुर्ज में उन्होंने एक लंबी सी जंजीर जो है, तकरीबन 30 गज लंबी जंजीर थी, उसको जो है उन्होंने लगवाया था, जिसको जंजीर ए अदली कहा जाता था, न्याय की जंजीर उसको कहा गया। तो ये आगरा में लगवाया गया और इतिहास शुरू होता है यहीं से। तो आइए आज का इतिहास शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक मैप ड्रॉ कर देता हूं आप लोगों के सामने, ठीक है। एक मैप ड्रॉ कर देता हूं। <clears throat> ये मतलब फिर वही सिंध वाला जो पोर्शन है वहां से मैं शुरू कर रहा हूं, और आप लोग भी जो हैं इसको ड्रॉ करिए मेरे साथ ही, जैसे जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूं। अब तो आप बहुत अच्छे से ड्रॉ करने लगे होंगे सभी लोग। मैं सही जा रहा हूं ना? हाँ ठीक है।
इधर से बस अब आपको पूरब की तरफ जाना है और कुछ खास नहीं, और इधर जाकर के छोड़ दीजिए। उत्तर में आप नदियों को बना सकते हैं, जैसे सिंधु नदी आप बना लीजिए, सिंधु रिवर। मान लीजिए कि सिंधु नदी है वो ये इस तरीके से कुछ जा रही है। थोड़ा कलर रिवर के लिए हल्का कर लेते हैं ब्लू में, ठीक है, इस तरह से कुछ कलर कर लेते हैं और यहाँ से इसको ऐसे ड्रॉ कराते हैं। ये सिंधु रिवर है, सपोज that यहाँ पे आपकी सिंधु नदी आ जाएगी, ठीक है, यहाँ पे आपकी सिंधु नदी आ जाएगी। अब मान लीजिए कि यहीं से जो है आपकी सतलज नदी जा रही है और सतलज नदी जो है आकर के इनसे मुलाकात कर लेती है भाई, ठीक है, ये सतलज नदी है जो यहाँ पे मुलाकात करके इनके साथ यहाँ तक नीचे चली जाती है। इधर आप जो है गंगा नदी बना सकते हैं, तो गंगा नदी भी फ्लो करते हुए पूरब की ओर जाएगी और फिर पश्चिम बंगाल से ऐसे नीचे की ओर शाखाओं में विभाजित हो जाएगी। सहायक नदी में आप यमुना बना लीजिए यहाँ पर निस्संदेह, और यमुना को इसमें मिला दीजिए। फिर आप जो है एक और नदी ड्रॉ कर सकते हैं जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर के तौर पर जानी जाएगी। इसकी भी कई सारी शाखाएं यहीं पर बन जाएंगी। तो गंगा यमुना वगैरह सब आपने बना लिया। यहीं पे आप जो है नर्मदा नदी भी बना सकते हैं और ये जो है आपकी ताप्ती नदी यहाँ से इस तरीके से ऐसे हो जाएगी। तो कुछ प्रमुख नदियां थीं जो मैंने आपको यहाँ पर ड्रॉ कर दी हैं, ठीक है। अब जो है हम लोगों को इतिहास पढ़ना है। जैसा कि मैंने कहा कि इन्होंने आगरा में जो है शाहबुर्ज में, आगरा में कई सारे बुर्ज हुआ करते थे। ये मान लेते हैं कि दिल्ली है, ये मान लेते हैं कि दिल्ली वाला इलाका है, यहाँ कहीं दिल्ली है और आप इधर कहीं मान लीजिए कि आगरा है। तो इसी आगरा में, आगरा का जो किला है उसमें कई सारे बुर्ज हुआ करते थे। आगरा का जो किला है उसी आगरा के किले में कई सारे बुर्ज हुआ करते थे। उसी में एक बुर्ज था शाह बुर्ज। ये शाह बुर्ज आप जरूर याद रखिए। इसी में मैंने कहा कि उन्होंने न्याय की जंजीर लगवाई, न्याय की जंजीर लगवाई। उद्देश्य ये था, जैसे अकबर थे और उनके जो सहयोगी थे उनको कम विश्वास हुआ करता था कि आगे चल करके कुछ राज का संभाल भी पाएंगे या नहीं। तो उस संदेश में एक चीज़ ये भी है कि भाई मैं न्यायप्रिय राजा हूँ और अगर आप में से किसी को भी न्याय चाहिए तो बस आकर के ये डोर खींचना है, घंटी बजेगी, दरबार लगेगा। तो जंजीर अदली बोला गया इसको। क्या बोला गया? जंजीर ए अदली।
ठीक है, जंजीर अदली का इन्होंने क्या किया है, यहाँ पर लटकवा दिया है। यही शाह बुर्ज है जिसमें आगे चल करके शाहजहां को औरंगजेब कैद करेगा। तो फिलहाल अभी आपको इसी तरह से याद रखना है। इनकी वाइफ्स के बारे में, इनकी पत्नियों के बारे में अगर हम बात करें तो एक पत्नी इनकी हुआ करती थी मानबाई, ठीक है, एक पत्नी हुआ करती थी इनकी मानबाई। और मानबाई जो है ये मानसिंह की बहन है। आमेर के कछवाहा राजपूत हुआ करते थे भगवान दास, उनकी बेटी है ये, ठीक है। किनकी? भगवान दास की, भगवान दास, एक मिनट, भगवान दास इनकी बेटी है, ठीक है, भगवान दास की पुत्री हैं मानबाई, जिनसे इनका विवाह हुआ, तो ये पत्नी है इनकी। और मैंने बताया कि आमेर के ये राजा हुआ करते थे, तो आमेर आप यहां कहीं मान सकते हैं, आमेर यहां कहीं आप आमेर मान लीजिए कि ये आमेर है। आमेर वही आज का जयपुर जिसको आप कहते हैं, वो तत्कालीन समय का क्या है, आमेर है। उनकी बेटी है। इसके अलावा एक और हैं जिनका नाम है जगत गोसाई, जिनको कहीं कहीं जगहों पर जोधाबाई भी कहा जाता है। तो जगत गोसाई ये भी इनकी एक पत्नी है। और जगत गोसाई जो हैं ये मारवाड़ के मोटा राजा उदय सिंह जो थे उनकी बेटी है, ये उदय सिंह की पुत्री हैं। और उदय सिंह जो है वो मोटा राजा उदय सिंह के रूप में जाने जाते हैं। जो मारवाड़ रीजन है, इधर वाला जो क्षेत्र है, ये आप मान के चलिए कि इधर मारवाड़ क्षेत्र है, ये मारवाड़ है, मारवाड़, ठीक है। उदयपुर, जोधपुर, इस तरफ के जो इलाके हैं मारवाड़ वाले इलाके कहलाते हैं। वहां पर के शासक हैं जिनका नाम है उदय सिंह, उनकी बेटी है जगत गोसाई। तो ये इनकी दो पुत्री। इसके अलावा माफ कीजिएगा, इनकी दो पत्नी, एक पत्नी और है जिनको आप लोग नूरजहां के नाम से जानते होंगे। नूरजहां, ये जरूर नाम आपने सुना होगा। नूरजहां या नूरे जहां, मेहरुन्निसा जिनको कहा जाता है, ये अपने माता पिता के पक्ष से अगर देखा जाए तो पर्शियन है। तो इनके पर्शियन माता पिता जब पर्शिया से इधर हिंदुस्तान की तरफ आ रहे थे तो रास्ते में एक जगह पड़ती है कांधार, तो इसी कांधार में इनका जन्म हुआ है, कांधार में जन्म हुआ, ठीक है। माइग्रेशन के दौरान आप देखेंगे कि कांधार जो जगह है, कांधार में इनका जन्म हुआ है। तो ये आपकी जगह हो गई कांधार, ठीक है, अफगानिस्तान में है अभी, वहां पे इनका जन्म हुआ है। इन्हीं के पिता हुआ करते थे मिर्जा गेस मिर्जा गियास बेग। और इनके जो पहले पति थे, नूरजहां के जो पहले पति थे, उनका नाम था अली कुली खान, और ये jahangir के काफ़ी अच्छे मित्र थे, जिनको शेर अफगान की संज्ञा भी दी गई थी। उनसे इनका विवाह था। जब उनकी मृत्यु हुई तो नूरजहां की शादी jahangir से हुई। अब अगर हम इनके विजय अभियान की बात करें तो इनके विजय अभियान में सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मेवाड़ से। मेवाड़ इनका पहला विजय अभियान है। अगर हम विजय अभियानों की चर्चा करें तो विजय अभियानों में विजय अभियानों में शुरुआत आप कर सकते हैं कहाँ से? मेवाड़ से। मेवाड़, ठीक है। अब मेवाड़ रीजन जो है आपको यहाँ कहीं देखने को मिलेगा। ये मान के चलिए कि मेवाड़ है, ये इलाका आपका मेवाड़ का है। तो मेवाड़ में मैं आपको बोल रहा हूं कि इनका पहला युद्ध आपको देखने को मिलेगा, पहला विजय अभियान यहीं से शुरू होगा। उस समय अमर सिंह जो है, यहाँ के राणा अमर सिंह शासक हुआ करते थे, राणा अमर सिंह। और राणा अमर सिंह आप सब लोग जानते होंगे महाराणा प्रताप के बेटे हैं, महाराणा प्रताप के पुत्र जो हैं उनका नाम है। 1505-6 के दौरान यहाँ पर परवेज और सागर नाम के व्यक्ति को भेजा गया, सगर नाम के सेनाधिकारियों को भेजा गया है कि जाकर के आप वहाँ पर विजय कीजिए। उसी दौरान, जिस दौरान सगर और परवेज जो है मेवाड़ की तरफ रुख करते हैं, उसी दौरान jahangir जो है वो अजमेर में घेरा डालते हैं। ठीक है, तो उनका घेरा कहाँ रहता है? अजमेर की तरफ रहता है। तो आप यहाँ पर अजमेर लिख सकते हैं कहीं पर, यहाँ कहीं पर आप अजमेर लिख सकते हैं इस जगह पर, यहाँ मान लीजिए कि अजमेर है। तो यहाँ पर ये बादशाह खुद आए हैं jahangir, यहाँ पर उन्होंने घेरा डाला है और खुर्रम को कहा है कि मेवाड़ में देखो कि क्या चल रहा है, वहां पर अपनी सारी जिम्मेदारी से उनको कहा कि युद्ध लड़िए। युद्ध शुरू हुआ, लेकिन कुछ समय पश्चात अमर सिंह जो कि शासक थे मेवाड़ के, उन्होंने अपने तरफ से दो लोगों को बादशाह से मिलने अजमेर भेजा है। शुभकर्ण और हरिदास नाम के दो दूत हैं, वो मैत्री दूत बन करके गए हैं। उनकी बात को आगे चल करके jahangir ने स्वीकार किया और यहाँ पर एक मेवाड़ की संधि हुई। तो मेवाड़ की संधि 1615 के आसपास होती है, इनके बीच में 1615 के आसपास मेवाड़ की संधि होती है और उस संधि के बाद जो है ये युद्ध समाप्त होता है। काफ़ी लंबा समय तक ये सब घेराबंदी चली, लेकिन अंततः जो है वो संधि करनी पड़ी। संधि में ये कहा गया कि jahangir जो है वो कहता है कि मेवाड़ और चित्तौड़ का जो किला है वो आप अपने पास रख लीजिए, लेकिन उसमें कोई किलेबंदी नहीं करेंगे। तो इसी संधि के साथ में ये युद्ध जो है वो क्या हुआ, समाप्त होता है। और आपको यहाँ से एक पॉइंट चाहो तो आप और याद रख सकते हो कि इसी युद्ध के पश्चात, क्योंकि युद्ध में अमर सिंह बड़ी वीरता से लड़े थे, उनके बेटे करण सिंह, तो दोनों का वीरता के कारण जो है फिर बाद में आगरा में आकर के, आगरा में जो गार्डन है उस गार्डन में इनकी दो मूर्तियां बनवाई गई थी। जैसे मैंने कल दो मूर्तियां बताया था कि अकबर ने बनवाई थी <clears throat> फत्ता सिंह की, और उसी तरीके से यहाँ पर भी दो मूर्तियां यहाँ पर बनवाई गई। ठीक है, तो ये दो मूर्ति आगरा के किले के उद्यान में बनवाई गई। फिर इसके बाद दूसरा विजय अभियान जो है वो इनका कांगड़ा का है। अगला जो विजय अभियान आपको देखने को मिलेगा वो आपका कांगड़ा का अभियान देखने को मिलेगा। कांगड़ा, कांगड़ा विजय। अब कांगड़ा जो है ये आपका इस तरफ मतलब पहाड़ी रीजन है, आपको ये मालूम पहाड़ी रीजन है। तो 1620 में, 1620 में शहजादा खुर्रम जो हैं, ठीक है, शहजादा खुर्रम जो हैं और इनके साथ में राजा विक्रमजीत बघेल को भेजा गया था, उन्होंने कांगड़ा की विजय करी है। तो यहाँ कहीं आप मान के चलिए कि कांगड़ा है, ठीक है, कांगड़ा, कांगड़ा की विजय हुई है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो अहमदनगर की विजय की तरफ भी कैंपेनिंग हुई है। अहमदनगर लेकिन दक्षिण का इलाका है, लेकिन मैं लिख यहीं दे रहा हूं ऊपर ही क्योंकि जगह यही है। अहमदनगर, अहमदनगर आपको साउथ में देखने को मिलेगा। यहां मान लीजिए कहीं अहमदनगर, अहमदनगर, ठीक है, यहां कहीं आप अहमदनगर लिख लीजिए। और अब अगर इसके बारे में चर्चा की जाए तो अहमदनगर में वहां के प्रधानमंत्री हुआ करते थे मलिक अंबर, ठीक है, यहाँ पर मलिक अंबर जो है इसके क्या हुआ करते थे, मलिक अंबर यहाँ अहमदनगर के सेनापति क्या नाम है, प्रमुख प्रधान हुआ करते थे। और एक मलिक राजू हुआ करते थे जो प्रधान सेनापति थे, मलिक राजू। तो मलिक राजू और मलिक अंबर, इनसे युद्ध होना है। इसके लिए यहाँ की राजधानी खिड़की हुआ करती थी। 1608 में अब्दुल रहीम खाने खाना को भेजा गया था। 1608 में किसको भेजा गया? अब्दुल रहीम खाने खाना को भेजा गया था। कहते हैं कि इन्होंने इनको पराजित भी किया, लेकिन इनके ऊपर अंबर जो है इसमें हार गया था, लेकिन इनके ऊपर, रहीम के ऊपर जो है कुछ आरोप लगाए गए, घपले करने के कुछ आरोप लगाए गए। बाद में 1610 में खाने जहां लोदी को भेजा और मानसिंह को भेजा, ठीक है, 1610 में। फिर 1616 में जो है खुर्रम को भेजा जाता है वहाँ पे। 1617 में ये खुद जो है मांडू में आकर के पड़ाव डालते हैं। यहीं पे आपको जगह देखने को मिलेगी मांडू, ठीक है, यहाँ पे आपको जगह देखने को मिलेगी। मान लीजिए कि ये मांडू जगह है, तो मांडू में इन्होंने खुद आकर के पड़ाव डाला है, खुद आकर के मतलब घेराबंदी करने का प्रयास किया है और यहाँ पे पड़ाव डाला। और बीजापुर के जो सुल्तान हैं अली आदिल शाह, फिर वो आकर के बीच बचाव करते हैं। उस समय बीजापुर मान लीजिए कि यहाँ कहीं पर है, इस जगह पर बीजापुर, ठीक है, बीजापुर के सुल्तान हैं अली आदिल शाह, हाँ आदिल शाही साम्राज्य चला करता था। उन्होंने मुगलों और अहमदनगर के बीच में सुलह कराई, संधि कराई, और उस संधि के बाद थोड़े समय के लिए युद्ध विराम आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो जो संधि हुई है उस संधि में क्या कहा गया कि जो बालाघाट का रीजन है, यहाँ पे कहीं पे आपको बालाघाट देखने को मिलेगा, इस जगह कहीं, यहाँ कहीं आपको बालाघाट देखने को मिलेगा, ठीक है, इस तरफ कहीं पर बालाघाट देखने को मिलेगा। तो जो बालाघाट वाला इलाका है उसकी जागीर और अहमदनगर का जो दुर्ग है ये मुगलों को दे दिया जाएगा, ये बात इसमें कही गई। खुर्रम को जो है इसी समय शाहजहां की उपाधि दी गई है और उसे 30,000 मनसब बना करके बाद में गुजरात वाला जो इलाका है इस गुजरात की सूबेदारी भी दी गई। इसी सब चीज़ों के बाद खुर्रम यानी कि जो शाहजहां हैं उनको शाहजहां की उपाधि दी गई और जागीरदारी भी दी गई, क्योंकि इसमें इन्होंने अच्छा काम किया। एक तो ये बात हो गई। फिर हम बात करते हैं कांधार की, जो ये वाला पोर्शन है, यहाँ पर भी एक विजय आपको देखने को मिलती है। कांधार में उस समय फारस के जो शासक हैं उनका हमेशा, मतलब कांधार जो है वो मुगलों और पर्शियंस के बीच में जो है हमेशा एक मुद्दा बना रहता था। तो अकबर के समय में कभी अधिकार हुआ, फिर हाथ से निकल गया। तो अब यहाँ पर फारस के एक शासक हुआ करते थे शाह अब्बास प्रथम, उन्होंने राजदूत भेज करके कुछ मित्रता वगैरह दिखाई है। फिर jahangir ने भी एक चित्रकार भेजा बिशन दास को, फारस भेजा, तो बिशन दास ने इनका चित्र बनाया शाह अब्बास का, तो उनसे खुश हुए। बाद में 1622 में कांधार जो है वो मुगलों के हाथ से निकल गया और 1622 में कांधार का शासक जो है वो शाह अब्बास प्रथम बना। तो शाह अब्बास प्रथम यहाँ पर शासन कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। शाह अब्बास फर्स्ट, ये पर्शियन शासक है जिसने यहाँ पर अपना अधिकार जता लिया है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आपको jahangir के लिए याद रखने थे। कुछ पॉइंट्स हैं जो अब आपको शाहजहां के लिए याद रखने होंगे।
और शाहजहां के लिए मैं यहाँ पर एक डुप्लीकेट पॉइंट भी बना देता हूँ आपका, मतलब डुप्लीकेट बन जाने से क्या होगा कि हमको दोबारा नहीं बनाना पड़ेगा और आप जो है आपके पास में भी वही ऑप्शंस हैं, आप बना सकते हो आसानी से, है ना। तो ये तो अब अगर हम यहाँ पे शाहजहां की बात करते हैं, शाहजहां आपको मालूम है jahangir का कार्यकाल 1627 में जो है समाप्त हो जाता है, उसके बाद शाहजहां गद्दी पर बैठते हैं। तो 1627 से 1658 के आसपास तक इनका शासन देखने को मिलता है शाहजहां के समय में। कहते हैं कि इनका जन्म जो है वो 1592 में लाहौर में हुआ था। तो इनका जो जन्म है वो आपको कहाँ देखने को मिल रहा है? लाहौर में। तो लाहौर मान लीजिए यहाँ कहीं लाहौर है, ठीक है, यहाँ कहीं आप, यहाँ कहीं मान लीजिए लाहौर है, ठीक। तो लाहौर में इनका जन्म होता है और जब इनका जन्म हुआ ठीक है, पर उसके बाद इनके विजय अभियान इंपॉर्टेंट होते हैं। विजय अभियान इनके सही तरीके से 1333 के आसपास से शुरू होते हैं, लेकिन उससे पहले अगर हम देखें तो 1331 में अहमदनगर के विरुद्ध जो है, मतलब अहमदनगर में कुछ विद्रोह होने शुरू हो जाते हैं, तो उस जगह पर उसके विरुद्ध जो है वो कैंपेनिंग की जाती है। तो इस कैंपेनिंग को दबाने के लिए शेख मोइनुद्दीन को दूत बना करके भेजा गया है अहमदनगर। तो अहमदनगर भेजा गया है किसको? अहमदनगर जो है वो भेजा गया है शेख मोइनुद्दीन को, शेख मोइनुद्दीन को। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि भाई मोइनुद्दीन यही वाली जगह है, शेख है यहाँ पर <coughs> माफ कीजिएगा, अहमदनगर वाला तो इलाका आपको दिख ही रहा है यहाँ पर, यहीं पर भेजा गया है। At the same time Shah Ali नाम के एक व्यक्ति हैं, उनको भी भेजा गया है, लेकिन उनको भेजा गया है गोलकुंडा। तो गोलकुंडा वाली जो जगह है वो आपकी इधर है, गोलकुंडा जो है वो आपको यहाँ कहीं देखने को मिलेगा, इस जगह कहीं गोलकुंडा। तो शाह अली को भेजा गया है गोलकुंडा दूत बना करके। शाह अली, इनको कहाँ भेजा गया है? गोलकुंडा भेजा गया है। क्या बना करके? दूत बना करके, मतलब साउथ में कुछ बड़ा होने की तैयारी हो रही है। और अब्दुल्ला कुतुब शाह हुआ करते थे वहां के शासक गोलकुंडा के, उनसे कुछ हीरे मांगने के लिए गए थे। बहरहाल अगर हम 1333 के आसपास की बात करें तो अहमद नगर जो है वहां के शासक हुआ करते थे मुर्तज़ा निज़ाम शाह। यहाँ के शासक कौन हुआ करते थे? अहमदनगर के शासक हुआ करते थे मुर्तज़ा निज़ाम शाह।
इसी वजह से इसको निज़ामशाही भी कहा जाता था। ये अहमदनगर का इलाका निज़ामशाही कहलाता था और ये जो है आपका ये कुतुब शाही कहलाता था, बीजापुर वाला, आदिल शाही सॉरी कहलाता था बीजापुर वाला इलाका, और ये वाला जो है वो कुतुब शाही कहलाता था इलाका। इस तरफ से अलग अलग पहचान उनके शासकों के नाम से हुआ करती थी। तो अहमदनगर के जो शासक निज़ाम हैं, निज़ाम शाह जो हैं, जिनको दीवाना के नाम से भी जाना जाता है, फतेह खान नाम के व्यक्ति ने इनकी हत्या कर दी है और हुसैन निज़ाम शाह को यहाँ पर गद्दी पर बैठाया है। इनकी जगह पर हुसैन निज़ाम शाह, ठीक है, इनको जो है क्या किया है, इनको गद्दी पर बैठाया है, इनकी हत्या कर दी गई है। अब इसी समय आप देखेंगे कि विजयनगर के पूर्व शासक हुआ करते थे रायल। तो विजयनगर का साम्राज्य आपको साउथ में देखने को मिलेगा। यहाँ के रायल नाम के शासक हुआ करते थे, उन्होंने जो है इनको आगरा से बुलाया, किनको, शाहजहां को, कि आप दक्षिण में आकर के कुछ कार्यक्रम देखिए। तो उनके बुलावे पे फिर शाहजहां ने महावत खान को भेजा है साउथ। शाहजहां ने क्या किया, शाहजहां ने महावत खान को दक्षिण भेजा कि जाके वहां पर देखो क्या स्थिति है। हालांकि कुछ समय बाद खुद भी दक्षिण आता है, बुरहानपुर, वहां पर उसने अपना पड़ाव डाला हुआ है। अहमदनगर के वजीर हुआ करते थे वही फतेह खां। तो जब बहुत दिन तक ये पड़ाव चला और उसको नहीं जीता जा सका तो फतेह खान को घूस दे करके दौलताबाद के दुर्ग पर क्या किया गया, कब्जा किया गया। शाहजहां ने क्या किया, जो फतेह खां है, फतेह खां जिसने हत्या करवाई थी, उसी फतेह खां को क्या दिया गया, घूस दिया गया और जो किला है उस किले के दरवाजे खुलवाए गए। तो किले पर क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। किले पर कब्जा करना एक काफ़ी बड़ा, कह सकते हैं कि मुगलों के लिए एक बड़ी उपलब्धि थी उस समय। दौलताबाद दुर्ग जो है वो उनके हाथ में आ गया था। सुल्तान हुसैन निज़ाम शाह जो है उनको बंदी बनाया गया और बंदी बना करके उनको भेज दिया गया ग्वालियर। उनको कहाँ भेज दिया गया, ग्वालियर, कि आप जाइए ग्वालियर, ठीक है, इनको भेज दिया गया ग्वालियर। तो इनका काम यहाँ से खत्म हो जाता है। 1635-36 में दोबारा जो है कैंपेनिंग करनी पड़ी है साउथ की, दक्षिण की, और इस बार इनके साथ में औरंगजेब भी आया। 18 साल का औरंगजेब है उस समय। रीज़न ये है कि शाहजी भोसले जो हैं उन्होंने अहमदनगर के निज़ाम के संरक्षक के तौर पर उसका संरक्षण जो है वो संभाल लिया था। मुर्तज़ा द्वितीय जो है वो गद्दी पर बैठे थे, उनके संरक्षक के तौर पर उन्होंने गद्दी पर बैठाया और शाहगढ़ को राजधानी बना लिया। और फिर इसी समय मुगलों का आक्रमण हुआ जिसमें भोसले जो है वो पराजित हुए, शाहजी भोसले पराजित हुए और उन्हें अहमदनगर सहित, अहमदनगर का जो दुर्ग है वो सहित 6 और किले जो हैं वो मुगलों को सौंपने पड़े थे उस समय। हालांकि बाद में खुर्रम के कहने पर जो है आप देखेंगे कि जो शाहजी हैं खुर्रम नहीं मतलब इनके बेटे के कहने पर शाहजी जो है उनको 5000 का मनसब जो है वो दिया गया। और फिर शाहजी को पूना की जागीर जो है वो मिल गई। शाहजी को यहाँ पे पूना की जागीर जो है वो दी गई। तो इसी के बाद जो है शाहजी को क्या मिला, शाहजी भोसले जो हैं उनको पूना की जागीर मिली और उनसे दक्कन की जो सल्तनत शाही है उनसे भी संपर्क करने की परमिशन दे दी गई कि आप कर सकते हैं। बाद में गोलकुंडा भेजा गया है कुछ लोगों को और दोबारा से शेख अब्दुल्ला लतीफ़ जो हैं उनको भेजा गया है पत्र लेकर के गोलकुंडा। और उनके 3 सेनापति हुआ करते थे, जाने खाने जहां, खाने दौरा, ऐसे करके 2-3 इनके जो है वो सेनापति हुआ करते थे। उन लोगों ने फिर बीजापुर को घेर लिया आगे चल करके। तो बीजापुर वाला जो इलाका है वो बाद में 1336 के आसपास, माफ़ कीजिएगा 1636 के आसपास इसका जो है घेराव किया गया बीजापुर की तरफ में। और काफ़ी लंबा ये भी युद्ध चला, लेकिन बाद में इसमें संधि कर ली गई। संधि में ये कहा गया कि गोलकुंडा और बीजापुर ये दोनों लोग साउथ में चाहे जितना एक्सटेंशन करें, करने के लिए तैयार हैं, मैं अब आप लोगों के ऊपर आक्रमण नहीं करूंगा। ये दूसरी संधि हुई। तीसरी बात हुई कि आप जो साउथ में एक्सटेंशन करेंगे उसमें जो भी इलाका आप पाएंगे वो 2:1 के अनुपात में विभाजित किया जाएगा। तो 2:1 मतलब गोलकुंडा में 2, बीजापुर में 1, इस तरीके से विभाजन करने की बात की गई। वो इस संधि के अंतिम पार्ट में आया। इसके अलावा इसकी कुछ उत्तर पूर्व की विजय रही। उत्तर पूर्व की विजयों में जैसे इधर का इलाका जो है वो तिब्बत का है, आपको मालूम है। तो 1634 और 1637 में दो बार हमले किए गए। तो 1634 और 1637 में, 1634 में जो बृहत्तर तिब्बत वाला जो इलाका है उस पर कब्जा किया गया, उसको काबू किया गया। और 1637 के आसपास आप देखेंगे तो इस तरफ कश्मीर के ऊपर की ओर आप देखेंगे बाल्टिस्तान पड़ता है, तो इन्होंने बाल्टिस्तान पर नियंत्रण कर दिया। बाल्टिस्तान मान के चलिए कि तकरीबन यहाँ कहीं या और ऊपर थोड़ा सा बना सकते हैं, जो बाल्टिस्तान का इलाका है, ठीक है। और इसी की राजधानी हुआ करती थी स्कूर्द, उस पर जो है इन्होंने कब्जा किया। फिर पूरब की तरफ असम में अहोम शासक हुआ करते थे, उनसे संघर्ष हुआ। तो कूच बिहार के शासक हुआ करते थे, उन्होंने इनको निमंत्रण जो है वो दिया था, तो ये असम में प्रवेश पाते हैं। उस समय कामरूप यानी कि असम के शासक हुआ करते थे बलि नारायण। तो ये <clears throat> तकरीबन आपका यहाँ कहीं का हिस्सा है, मान के चलिए कि ये आपको कूच बिहार उत्तर में जो पश्चिम बंगाल का हिस्सा है वहां पर कूच बिहार पड़ेगा, कूच बिहार। तो कूच बिहार के शासक थे जिन्होंने असम के शासक के ऊपर आक्रमण करने के लिए बुलाया था jahangir को, ठीक है, शाहजहां को। तो ये घटना जो घटित होती है वो 1638 में घटित होती है, ठीक है। बाली नारायण यहाँ पे असम के शासक हैं, बाली नारायण, ठीक है। तो बाली नारायण नाम आप यहाँ पे याद रख सकते हो। और इसके अलावा अगर आप देखोगे यहाँ पर अटैक होता है 1638 में, उनको हरा दिया जाता है, फिर उनके साथ संधि हो जाती है। तो वहाँ पर एक नदी बहती है, बर नदी। तो बर नदी जो है वो असम और मुगल शासकों के बीच की क्या बना दी गई, एक लाइन बना दी गई कि भाई मान लेते हैं कि यहाँ से बर नदी जा रही है तो इसके इस तरफ का इलाका जो है मुगलों का है, इसके इस तरफ का जो असम वाला हिस्सा है वो आपका रहेगा। तो बर नदी जो है इनकी एक सीमा जो है वो तय कर दी गई। गुवाहाटी के इलाके जो है वो पश्चिम वो जो है मुगलों के पास आ गए। 1654 के आसपास कुमायूं वाला जो रीजन है, ठीक है, 1654 के आसपास आप देखेंगे कुमायूं रीजन जो है, कुमायूं वाला जो क्षेत्र है, और जो इधर का गढ़वाली क्षेत्र है, यहाँ का गढ़वाली क्षेत्र, ये क्षेत्र भी मुगलों के कब्जे में आया। तो कुमायूं वाला जो एरिया है, कुमायूं वाला जो एरिया है वो 1654 में आता है, 1654 में, और 1656 में जो है आप गढ़वाल पे कब्जा कर लेते हैं। तो कुमायूं और गढ़वाल रीजन जो है वो भी इनके हाथ में आ जाते हैं। कांधार वाला मुद्दा एक बार फिर से उठता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पहले इसमें जो है कांधार वाला जो इलाका था इसमें जो है शाह अब्बास प्रथम ने कब्जा कर लिया था 1622 के आसपास। तो भारत का हम कह सकते हैं कि एक तरीके से पश्चिम से सिंहद्वार कहलाता है ये। मुगल और फारस के बीच हमेशा झगड़े होते रहते थे। इसी बीच 1642 के आसपास फारस में जो है वो शाह अब्बास द्वितीय जो है वो गद्दी पर बैठते हैं। 1649 में उन्होंने हमेशा के लिए इसके ऊपर अपनी दावेदारी कर ली है और कांधार को अपने हिस्से में मिला लिया है। लेकिन मुगल बादशाह की तरफ से कई बार प्रयास किए गए कि कांधार को जीता जाए। 3 लगातार कैंपेन भेजे गए हैं, 1649 में और 1652 में। ये जो कांधार वाला इलाका है इसके लिए 1649 और 1652 में दो कैंपेन भेजे इन्होंने औरंगजेब के नेतृत्व में, औरंगजेब के नेतृत्व में, लेकिन औरंगजेब इन्हें जीत नहीं पाया। उसके बाद औरंगजेब का भाई है जिसको 1653 में भेजा गया, जिसका नाम है दारा शिकोह। तो दारा गए, दारा शिकोह ये गए आपका 1653 में इसी जगह पर कब्जा करने के लिए। बड़ी डींगे मार करके गए थे कि मैं 6-7 दिन में ही कांधार को विजित कर लूँगा, लेकिन ये भी जो है वो पराजित हुए। कुल मिलाकर के तीनों अभियान क्या रहे, असफल रहे। तो ये आपको शाहजहां के समय की जो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिल रही है। बहरहाल अगर आप प्रभाव देखना चाहेंगे तो ये सारा का सारा हिस्सा जो है इधर वाला और ये इधर वाला जो हिस्सा है, ये पूरा का पूरा प्रवाह क्षेत्र, प्रभाव क्षेत्र, ये किसके हाथों में है? ये मुगल बादशाह शाहजहां के हाथों में है। इसके बाद औरंगजेब की कहानी होगी जिसको हम लोग अगले अध्याय में पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई फिर से याद दिला देता हूं कि आज ही शाम को, यानी 8 जुलाई जो है आज ही शाम को 6 बजे से बैच शुरू होने जा रहा है। ये हिंदी के न्यू सीज़न का दूसरा बैच है जो शाम को 6 बजे से शुरू हो रहा है। अतिशीघ्र आप जो है इसमें एडमिशन ले सकते हैं, वरना समय बीत जाएगा और कोर्स जो है वो फिर आपके लिए और ज़्यादा महंगा हो सकता है। तैयारी करनी ही है तो क्यों ना आप जल्दी से जल्दी विरद लाइव कोड का इस्तेमाल कीजिए और 27,999 में से प्राप्त कर लीजिए। किसी भी प्रकार की शंका हो रही, किसी प्रकार का संदेह हो रहा है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारे इन कॉन्टैक्ट्स पर, मतलब ईमेल आईडी virad.dubey@studyiq.com, इसके अलावा virad.dubey के नाम से आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम में भी हमें खोज सकते हैं और खोज करके आप जो है इसको प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन में फ़िलहाल इतना ही, मुलाकात करेंगे कल फिर औरंगजेब के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.